संभल में एक बार फिर तेंद्वे का खौफ देखनी को मिला तेंद्वे ने एक चार साल के मासूम को अपना शिकार बना लिया गटना गुनोर थाना के मजरा हकीम पूर गाउं का है जहां एक चार साल के मासूम को घर से एक तेंद्वा उठा ले गया परिजनों ने इसकी सूचना वनवे भाग को दी वहीं मौके पर पहुंची वनवे भाग की टीम ने बच्ची की तलाश शुरू की तो उसके शफ के अफशेश और कपड़े जंगल और खेतों में मिले इसकी सूचना मिलते ही परिजनों में कोहरा मज़ गया क्या घठना हुए यहां पर यह पर यह बच्चा को ले करकर और जुना वर चला गया था जातर वो साथ होता है तैंदुआ तो यह बच्चा कुछ मिला कुछ बच्चे हां कपड़े में दिखा ले कहां से गया है यह बच्चे को उठाके लेगा घर से उठाके लेके काम मारते लेगा हमारे काम में एक तेंदुआ आया था बच्चे खेल लेते उद्दस बच्चे को उठाके और वहां से भाग गया फिर वो जब लोगों ने उसे देखा भागे तो उसने इख में बच्चे को खा लिया और उसके कपड़े और उसकी खोपड़ी मिली है अब बाल फाल उसकी कपड़े से बढ़े तो इस बच्चे के कुछ घब से मिले हैं हड्डिया मिली है कपड़े मिले हैं तो सर इसमें क्या कहना जा रहे हैं सर्कारी जाणवर है तो इसकी सब्सक्राइब से देख जा रहा है संबल में बन विबाग की टीम भी लगी पड़ी है जगे जगे पर की असमोली में भी तेहंदुगा का अतंग करहा है फिर गुन्णौर में अगया उदर संबल में भी रहा था और सर आज यह नगला अज्म पिल्हाल बनविभा की टीम तेंदुवे की तलाश में गाउं में डेरा डाले हुए है और जल्द ही तेंदुवे को पकड़ने का दावा कर रही है पंजाब के से टीवी के लिए संभल से मुझमिल दानिश के रिपोर्ट